नमस्कार मैं हूँ राज मोहंतिवारी और आप जुर चुके हैं लाइव बिहार के साथ इस वक्त की बड़ी खबर आप तक पहुचा रहे हैं पातेपूर विधानसबा सीट की सेरुनी कही जाने वाली प्रेमा चौधरी एक बार फिर से आरजेडी में वापसी कर रही हैं आपको बता दे कि वैसाली जीले का पातेपूर विधानसबा सीट सी के लिए सुरक्षी थे 1995 से इस सीट पर प्रेमा चौधरी राजनिती में सक्रिये हैं और अब तक तीन दफा वो विधायक बनकर विधानसबा पहुची है सबसे पहले सन 2000 में वो यहां से चुनाव जीती थी आरजेडी की टिकट पर उसके बाद अक्टूबर 2005 में भी उन्होंने आरजेडी के टिकट पर यहां से चुनाव जीता उसके बाद 2015 में भी उन्होंने आरजेडी के टिकट पर ही इस पातेपूर विधानसबा सीट से चु मिल हो गई थी लेकिन 2020 विधान सभा के चुनाव में पातेपूर विधान सभा सीट बीजेपी के खाते में चली गई उन्हें टिकट नहीं मिला और उसके बाद से वो लगातार पाटी से किनारे चल रही थी यहां तक कि उन्होंने कई दफा अपनी नराजगी भी जाहिर की थी और अब से छो महीने पहले उन्होंने जनतादल यूनाइटेड की सदस्ता से त्याग पत्र दे दिया था और अब ये खबर आ रही है कि एक बार फिर से प्रेमा चौधरी पातेपूर विधान सभा सीट की सेरनी आरजेडी में वापसी कर रही हैं लालु प्रसाद यादों क की मवजूदगी में वो आरजेडी की सदस्ता लेंगी और वैसाली में आरजेडी को मजबूत करने के लिए काम करेंगी एम एलसी का चुनाओ भी नजदीक है ऐसे में प्रेमा चौधरी का आरजेडी में वापसी करना आरजेडी के लिए काफी फायदे मंद हो सकता है और सा प्रदेश उपध्यक्ष जरूर बनाया गया लेकिन कहीं न कहीं ये किनारे कर दी गई थी और एक बार फिर अब जब आरजेडी में वापसी करेंगी तो कई उम्मीदों के साथ एक तो खुद का कडियर भी दाओं पे होगा कि आगे के चुनाओं में भी इन्हें पार्टी मौ लेकिन साथी साथ आरजेडी भी ये बात सोच रही होगी कि आगे जो एमेल सी के चुनाओं होने वाले हैं वहाँ पर सायद प्रेमा चौधरी उनके लिए लापदायक साबित हों हलांकि कितनी लापदायक साबित होंगी ये वक्त की बात है अब बने रहें लाइब बिहार क पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें